नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vector EDUCATORS पर। दोस्तों आज आपके लिए एक नया सब्जेक्ट लेकर हम पढ़ाई कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, एग्जामें चल रही हैं, बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन अब हमें याद नहीं करना है, अब हमें एक एक मार्क को चुराना है। तो ऐसे ही आज एक मार्क को चुराने की एक नई ट्रिक आपके पास लेके आया हूं और आज हम चर्चा करेंगे सत्यमेव जयते के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हैं सत्यमेव जयते, तो इसमें पूछा जाता है कि सत्य में जो आपका ये पूरा जो अशोक स्तंभ है ये कहां से लिया गया है? तो दोस्तों ये लिया गया है सारनाथ, जो कि कहां पर है? बनारस में या वाराणसी में। दोस्तों ध्यान रखना इसको, ठीक है। सारनाथ कहां है? बनारस में। तो अशोक स्तंभ वहां से लिया गया है। दोस्तों अब यहां पर यह पूछा जाता है कि यह जो अशोक चक्र है इसमें लिखा है सत्यमेव जयते, ये शब्द कहां से लिया गया है? दोस्तों आपको पता होना चाहिए ये शब्द लिया गया है मुंडकोप निषद से सत्यमेव जयते को लिया गया है, ठीक है दोस्तों। और यह किस लिपि में है? तो दोस्तों अगर इसकी लिपि पूछी जाती है तो वो है देवनागरी लिपि। चलिए यह आपको पता होना चाहिए। अब आगे अगर हम देखें तो इसमें शेर कितने हैं या लायन कितने हैं, तो दोस्तों जैसा कि आप देखते हैं तीन शेर के मुख हमेशा दिखाई देते हैं और चौथा हमेशा हाइड होता है, और चारों शेर के जो मुंह हैं वो हमेशा खुले हैं, ठीक है। इसके नीचे जैसा कि आप देख रहे हैं अशोक चक्र, और इसके दाएं बाएं या पूरब पश्चिम में किस प्राणी को अंकित किया गया है? तो दोस्तों मैं आपको इसे सरल भाषा में समझा रहा हूं। ऊपर जैसा कि आप जानते हैं नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। तो दोस्तों ईस्ट में किस प्राणी को, तो ईस्ट में आपका बुल या बैल आता है, ठीक है दोस्तों। क्या आता है? बुल या बैल अंकित होता है। अब इसके साउथ में क्या होता है? तो दोस्तों इसके साउथ में हमेशा ध्यान रखना हाथी है, ठीक है दोस्तों। अब अगर इसके वेस्ट में बात करें तो हमेशा हॉर्स है, ठीक है दोस्तों, हॉर्स है। और इसके नॉर्थ में हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, इसके नॉर्थ में एक और शेर आता है। तो ये जो चारों चिन्ह अंकित किए गए हैं ये कहीं ना कहीं अशोक चक्र को सुशोभित करते हैं या सुशोभित कर रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं पिक्चर में, ये देखिए यहां पर कौन है, बुल आपको दिखाई दे रहा है, उसके बगल में हॉर्स है। तो एग्जाम में पूछा जाता है ashok stambh के बाएं तरफ कौन सा प्राणी है, तो दोस्तों आपको दाहिना और बायां ashok stambh का ध्यान रखना है, अपना नहीं। ashok stambh के बाएं क्या है, बैल है, और दाहिने कौन है, घोड़ा है। घोड़े के पीछे अगर पूछा जाता है तो हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, घोड़े के पीछे हमेशा कौन है, हाथी है, ठीक है। और अगर बैल के पूछे पीछे पूछा जाता है तो इसके पीछे है शेर। तो अगर पूछा जाए कि कुल कितने शेर ashok stambh में हैं, तो दोस्तों इसका जवाब पांच होगा, क्योंकि चार तो यहाँ है और एक शेर यहाँ है। ऐसी ही आगे भी हम आपके लिए अधिक जानकारियां लाते रहेंगे, जिससे आप सिंगल सिंगल मार्क को चुरा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, सत श्री अकाल। अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट दीजिए और इसे मैक्सिमम शेयर कीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई ऐसी सलाह है जिसमें हम आगे वीडियो बना सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में पक्का इसे कमेंट कीजिए। थैंक यू.